कुचलने से नवजाद बच्चे की हुई मौत परिजनों ने लगाया पुलिस पर छाफे मारी के दौरान कुचलने का आरोग गिरीटी जारकंड के गिरीटी में पुलिस पर परिजनों ने नवजाद बच्चे को अंजान वश कुचल कर मारने का रूप लगाया है गिरिटी जिले के देवरी थानाच शेत्र के कोसो गोंदो दीगी गाउं में चार दिन पूर्व जन में नवजात बच्चे की मौत हो गई है घटनाच से जहां परिजनों में मातब है वहीं परिजनों वा ग्रामीडों में पुलिस के खिलाब आक्रोश व्यात है परिजनों का आरोप है की नवजात की मौत वारंटी की तलाश में आई देवरी पुलिस के पुझले जाने से हुई है साथ ही उन पर मारने वा शिकायत न करने की धमकी देने का भी आरोप लगाया है इधर घटना की जैनकारी मिलने के बाद वरिस्त अधिकारियों की निर्देश पर जान शुरू हो गई है जानकारी देते हुए मिलत नवजात के परिजनों ने बताया की भूशल पांडे को गिरफ्तार करने के लिए बुद्वार की अहिरे सुबा देवरी थाना पुर्भारी संगम पाठक के नेतत्वों में खोजबीन के दौरान किसी पुलिस सुआरे के पैर के नीचे धबने से मासूं की मौत हो गई बैराल पुलिस की और से परिजनों के आरोग को लेकर अब तक मामने में कोई आधिकारी पुस्ट्री नहीं हुई ब्यूरो रिपोर्ट आर्पी भारा खोली नहीं हम कोई तरस भाइक के निखेल गए तब पुलिस बाइज जवर जार चस्टी के आधिकार के धाके लिए भाड़ा है दमदाग निर्मान का भरोजा लालिस्टी टीम्टी बार्स हर निर्मान के लिए उपयोग लालिस्टी टीम्टी बार्स रिष्टा मजबूती का